इवीर प्राक्रमी महापुरुष जिन्होंने सुसासन और प्रशासन हिंदुस्तान के इतिहास में एक नवीन अध्याय लिखा था और अपने योग्यता और ख्षमता के आधार पर किया था और संकटों के बीच किया था संगर्ष में जीवन के रहते हुए किया था विश्व के इतिहास में ऐसा व्यक्तित्व असंभव है कि जिसने लगातार संगर्ष के बीच में सुसासन की उत्तम परंपरा को मजबूत बनाया हो आगे बढ़ाया हो चत्रपती सिवाजी महराज यहने घोड़ा सलवार युद्ध लड़ाई विजाए यहां तक सिमित नहीं है वे पराक्रमी थे वीर थे पुर्शार्थी थे हम सबकी प्रेणा है लेकिन साथ साथ अब कल्पना तो कीजिए छोटे-छोटे किसान मावले उनको साथ लिया उनको प्रसिशित किया और युद्ध के लिए तैयार किया कितने बड़े संगरन शास्त्र का कौशल्या चत्रप गुठ बनने वाला है उसमें जल्पुजन का भूमी पुजन का सोभागी मिला है ऐसा आवसर जीवन में धन्यता की अनुभूति करा ता है और पूरा देश जब निर्मान कार्ये पूरा होगा तब गर्व की अनुभूति करेगा और विश्व में सीनास्तान के खड़ा होग कि दुनिया का सबसे उचा आइकोनिक बिल्डिंग हमारे पास है और उस महापुरुष में जिसने जन सामान्य के सुख के लिए अपना पूरा जीवन खपा दिया था ऐसे शत्रप्रदी सिवाजी महाराज को आज नमन करने का मुझे अउसर मिला। शत्रप्रदी सिवाजी महाराज की रहा है।